Hello students, welcome to Study Circle 2.0। So कैसे हैं आप सभी लोग? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे। सो, दोस्तों हम लोग पढ़ रहे हैं design of steel structure और design of steel structure में हमारा सेकंड चैप्टर चल रहा है जो कि है हमारा रिवेट जॉइंट, ठीक है। और रिवेट जॉइंट में दोस्तों हम लोग जो है इसके न्यूमेरिकल कर रहे हैं, ठीक है, जो डिज़ाइन हमने करी थी उससे रिलेटेड, ठीक है। तो अभी बिल्कुल हम बेसिक से न्यूमेरिकल्स लेके आ रहे हैं आपके सामने, ठीक है, ताकि हर एक जो है कमज़ोर से कमज़ोर बच्चा भी आपका बेसिक्स टू एडवांस चीज़ें सीख सके, ठीक है। तो आज हमारा दोस्तों आज इसका तीसरा क्वेश्चन रहेगा और देखते हैं जो हमारा ये तीसरा क्वेश्चन दिया गया किस तरीके से दिया गया और इसमें हमें क्या फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को सबसे पहले पढ़ लेते हैं और बता दें दोस्तों कि ये जो design of steel structure है ये आपका Civil Engineering जो है फाइनल ईयर में है, ठीक है, हमारे यहाँ यूपीवीटी में, और हो सकता है आपके यहाँ जो भी बोर्ड हो सिविल के लिए उसमें हो सकता है फोर्थ में हो या फिफ्थ में हो, ठीक है, तब भी आप लोगों को design of steel structure को पढ़ लेना है, ठीक है, क्योंकि सिलेबस बिल्कुल सेम रखा गया है और इसमें कोई भी चीज़ें चेंजेस नहीं की गई हैं, तो आप लोग यहाँ से भी अपनी कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं जो आपका design of steel structure है उसका, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन क्या दिया गया है हम इसको सबसे पहले पढ़ लेते हैं। तो क्वेश्चन में हमसे दोस्तों बोला गया है, देखिए हालांकि ये हिंदी में है बट जो इंग्लिश वाले बच्चे होंगे उनको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, क्योंकि मैं इसको एक्सप्लेन कर दूंगा इंग्लिश में भी, ठीक है, तो आपको समझ में आ जाएगा। हालांकि अभी मेरे पास कंटेंट हिंदी में ही अवेलेबल था इस क्वेश्चन का, ठीक है, तो उससे परेशान नहीं होना है, ठीक है। मैं इसका अलग से पीडीएफ भी आपको दे दूंगा, जैसा कि मैंने बताया था, जो पीडीएफ आपको मिलेगा पूरे चैप्टर का उसमें क्वेश्चन हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में होंगे, ठीक है। तो ज़्यादा परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बस आपको मेथड पर फोकस करना है कि किस तरीके से इसको सॉल्व करना है, क्या क्या चीज़ें हमें दी गई हैं, ठीक है। तो वो टेक्निकल चीज़ें जो होंगी वो तो हम इंग्लिश में आपको बता ही देंगे, ठीक है। चलिए बोला गया है दोस्तों कि अठारह एम एम यानी एटीन एम एम व्यास के रिवेटों से दोहरा आवरण का तीन पंक्ति वाला बट जोड़ बनाना है। समझिए आप बात को, आपको अठारह एम एम डाया का रिवेट यूज़ करना है और एक जॉइंट तैयार करना है, ठीक है, और वो भी बट जॉइंट। लेकिन कौन सा बट जॉइंट? आपका डबल कवर ट्रिपल रिवेटेड, यानी तीन पंक्ति वाला, इस तरीके से। तो जब तीन पंक्ति होंगी तो उसको हम ट्रिपल रिवेटेड कहेंगे कि नहीं कहेंगे, ठीक है। तो यानी आपको triple riveted double cover butt joint को बनाना है और यूज़ करना है एटीन एम एम डाया की रिवेट का, ठीक है। समझ गए इतनी चीज़ को। फिर बोला है मुख्य प्लेट व आवरण प्लेट की मोटाई रिवेट रेखाओं के बीच की दूरी ज्ञात कीजिएगा। आपको मेन प्लेट की थिकनेस ज्ञात करनी है, आपको कवर प्लेट की थिकनेस ज्ञात करनी है, ठीक है। रिवेट रेखाओं के बीच की दूरी, यानी कि आपको जैसे ये पहली रिवेट लाइन है, ये दूसरी रिवेट लाइन है, तो ये दूरी फाइंड करनी है आप लोगों को, ठीक है। तो इसको हम पिच बोलेंगे, ठीक है। हालांकि देखिए डेफिनेशन जब पढ़ाई थी गेज बताया था, लेकिन बिल्कुल भी कन्फ्यूज नहीं होना, मैं बताया, बताया था आप लोगों को कि न्यूमेरिकल्स में एक्चुअली में इसी गेज को वो पिच बोलेगा, ठीक है। हालांकि निकालना हमें गेज ही है, लेकिन वो पिच बोलेगा, ठीक है। तो उससे परेशान बिल्कुल भी नहीं होना। तो ये चीज़ें हमें फाइंड आउट करनी थी। अब देखिए सबसे जो मेन चीज़ है यहाँ पे क्या है, पहली चीज़ तो ये कि यहाँ पे ट्रिपल रिवेटेड है। तो आप लोगों का ये एक जो सबसे बड़ा डाउट है कि सर जब हम लोग मैक्सिमम स्ट्रेंथ के लिए पिच निकालते हैं तो रिवेट वैल्यू को बराबर करते हैं प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ की, या पर पिच में आने वाले रिवेटों की जो स्ट्रेंथ होती है उसको बराबर करते हैं। तो इसमें क्लियर हो जाएगा। जिनके भी माइंड में ये भूत सवार था कि नहीं सर रिवेट वैल्यू ही बराबर होती है, तो वो यहाँ पे तुम्हारा क्लियर होगा, ठीक है। अब थोड़ा आगे बढ़िए तो क्लियर हो जाएगा, समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत। और दूसरी चीज़ पता है यहाँ पे क्या है, ना तो मैं मेन प्लेट की थिकनेस दी है, ना तो मैं कवर प्लेट की दी है, तो ये कैसे फाइंड आउट करेंगे थोड़ा ये भी सीख लेंगे हम लोग, है ना। हालांकि अनवेंस का ही फॉर्मूला यूज़ करना है, बस उसमें अब ये है कि तुम्हें जो है दोस्तों यहाँ पे क्या है कि मेन प्लेट की थिकनेस ना दे करके डाया दे दिया, और हम लोग फॉर्मूले फॉर्मूले से क्या करते थे, मेन प्लेट की थिकनेस रख के डाया निकालते थे, बट यहाँ डाया रख के मेन प्लेट की थिकनेस निकाल लेंगे, ठीक है। तो ये सिंपल सा लॉजिक था। और जब मेन प्लेट की थिकनेस आ जाएगी तो हमारी कवर प्लेट की आ जाएगी, बस इतना सा करना था। तो सबसे पहले हम डायग्राम बनाते हैं, ठीक है। तो देखिए ये हमारा बट जॉइंट है, हम इसको इस तरीके से बनाते हैं, ठीक है। इसका जो एलिवेशन है वो बना देते हैं आपके सामने। सबसे पहले एलिवेशन बनाते हैं। देखिए ये आपकी दो प्लेटें हैं, ठीक है। इनकी थिकनेस क्या है हमें पता नहीं, ये दो मेन प्लेटें हैं। इसके बाद हमने इसके ऊपर लगा रखी है इस तरीके से एक कवर प्लेट, नीचे भी हमने इस तरीके से कवर प्लेट लगा रखी है, ठीक है। और अब ये दोस्तों हमारा तिल जो है तीन पंक्ति वाला है, यानी कि हमारी इसमें तीन सीरीज फॉलो की गई है, वन टू एंड थ्री, ठीक है। अगर प्लान देखना चाहते हैं तो वो भी साथ ही साथ देखते जाओ, देखिए कोई दिक्कत नहीं है। देखिए इस तरीके से, ठीक है। ये आपकी दोनों की दोनों मेन प्लेटें हैं और इस पर आपने लगा रखी है इस तरीके से ये कवर प्लेट, ठीक है। अब आपने तीन सीरीज़ बनाई है, देखो ऐसे वन टू, ठीक है, इस तरीके से। तो आपका ये ट्रिपल रिवेटेड हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, इसी तरीके से राइट में रहेगा। तो ये ट्रिपल रिवेटेड है, यानी तीन पंक्ति वाला, वन टू थ्री, ठीक है। तो अब सामने से रिवेट कैसे दिखाई देगा, ऐसे वन टू एंड थ्री, ठीक है, one two and three, right, इस तरीके से। तो ये बना लीजिएगा, थोड़ा सा समझ में आ जाता है, और आपको एग्जाम में बना करके आना है इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से, क्योंकि डायग्राम बना के चले आएंगे तो आपको थ्योरी लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ये हमारा कौन सा रिवेटेड जॉइंट है, ठीक है। ये सब वो देख के ही समझ जाएगा कि आप क्या बोलना चाह रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से ये इसका क्या रहेगा एलिवेशन, ये उसका प्लान है। तो अब हमें ना इन प्लेटों की थिकनेस पता है, ना कवर प्लेटों की थिकनेस पता है, बस इतना ज़रूर पता है कि ये जो रिवेट हमने लगा रखी है ये ये एटीन एम एम डाया के हैं, एटीन एम एम फाई है, ठीक है, समझ गए। तो यानी हमें यहाँ पे गिवन है हमारा नॉमिनल डाया, ठीक है, जिसको हम सामान्य व्यास कहेंगे, हम हिंदी में भी बोलते जाएंगे तो हिंदी वाले भी लिख लेना, ठीक है, नॉमिनल डाया ऑफ रिवेट। हालांकि अब ये चीज़ें कई बार रिपीट हो चुकी है तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा कितना, एटीन एम एम। तो अगर मैं आपसे पूछूं ग्रॉस डाया कितना होगा तो, तो gross dia of rivet is equal to आपका, इसको हम डी से लिखते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा, देखिए पच्चीस से कम है तो एक जोड़ देंगे, यानी उन्नीस दशमलव पाँच, ठीक है। ये इसका क्या आ गया, ग्रॉस डाया आ गया। इसके बाद देखिए हमें परमिसिबल स्ट्रेस वगैरह कुछ दिए नहीं है, तो आप अपने हिसाब से मान सकते हैं, ठीक है। अब आप चाहे जो हैंड ड्रिवन रिवेट के लिए मानिए, ठीक है, या आप लोगों का पावर ड्रिवन शॉप रिवेट मान लीजिए, या फील्ड रिवेट मान लीजिए, जो आपको मानना है वो आप मान लीजिएगा, ठीक है, चाहे फील्ड रिवेट मान लीजिएगा। तो हम लोग मैक्सिमम कोशिश करते हैं कि जो हमारा अच्छा खासा स्ट्रेंथ वाला रिवेट है उसका ही स्ट्रेंथ हम ले, यहाँ पे मतलब परमिसिबल स्ट्रेस लें। तो आप लोग ले लीजिए पावर ड्रिवन फील्ड रिवेट का, या फिर आपका शॉप का, क्योंकि शॉप का सबसे बेस्ट होता है तो उसी का ले लीजिएगा आप लोग, ठीक है।
तो यहाँ पर लिख लीजिए सबसे पहले आप लोग किसका, एफ एस का वैल्यू, एफ बी का वैल्यू, एफ टी का वैल्यू। तो एफ टी का वैल्यू सबको पता ही है कितना होता है, डेढ़ सौ न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर, ठीक है। और अगर आप एफ एस का वैल्यू लोगे तो इसका हंड्रेड रहेगा सीयर में, लेकिन बीयरिंग में कितना रहता है, तीन सौ रहता है, ठीक है। टेबल बनवाए थे आप लोगों को, उससे कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपका फील्ड होता तो यहाँ कम हो जाता, ठीक है, ये नब्बे हो जाता आपका, बीयरिंग आपका कितना हो जाता, बीयरिंग आपका दो सौ सत्तर हो जाता, और ये तो सेम ही रहता है, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग हैंड ड्रिवन यूज़ करते तो फिर ये अस्सी हो जाता, ये आपका ढाई सौ हो जाता, और ये नहीं रहता, ठीक है। तो ये वैल्यूज़ हमने लिख ली। चलिए अब हम सबसे पहले यहाँ पे निकालते हैं पहली चीज़ क्या, फॉर्मूला तो हमारा वही रहेगा डाया ऑफ रिवेट का, डाया ऑफ रिवेट का। हालांकि डाया ऑफ रिवेट नहीं हमें निकालना है, हमें तो निकालनी है मेन प्लेट की थिकनेस, लेकिन अनविन्स का फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो उससे आ जाएगा, ठीक है। हमने किसका फॉर्मूला यूज़ किया, अनविन्स का फॉर्मूला। तो ये फॉर्मूला क्या कहता है, सिक्स पॉइंट ज़ीरो फाइव रूट के अंदर आपको टी रखना है एम एम में, और ये मेन प्लेट की थिकनेस होती है, ध्यान रखिएगा। और जो निकल करके आता है वो आपका नॉमिनल डाया होता है। क्या निकल के आता है, नॉमिनल डाया। तो आपका ये यानी हम कह सकते हैं कि nominal dia is equal to six point zero five और रूट के अंदर टी हमारा एम एम में। तो अब हमें नॉमिनल डाया तो दिया गया है, देखो ये रहा अठारह एम एम, तो वो रख दो, और अब तुम इज इक्वल टू कर दो सिक्स पॉइंट ज़ीरो फाइव, तो तुम्हारा जो टी आ जाएगा वो एम एम में आ जाएगा, यानी ये मेन प्लेट की थिकनेस, ठीक है। अब इसको कर लो कैलकुलेट। अब तुम्हें क्या करना है, कैलकुलेटर ऑन करना है, एटीन को सबसे पहले डिवाइड कर देना है किससे, सिक्स पॉइंट ज़ीरो फाइव से, ठीक है। तो ये तुम्हारा वैल्यू आएगा टू पॉइंट नाइन के करीब। फिर इसको तुम क्या कर देना, टू पॉइंट नाइन सेवन के करीब तुम्हारा आएगा। देखिए ये आएगा तुम्हारा टू पॉइंट नाइन सेवन और is equal to root T. अब तुम्हारा ये जो टी लिखा हुआ है, एक्चुअल में ये लिखा हुआ है टी पर पावर एक बटे दो। तो अब जब ये जो एक बटे दो इस, इस साइड आएगा ना तो स्क्वायर हो जाएगा, यानी टू पॉइंट नाइन सेवन का तुम्हें स्क्वायर करना है, ठीक है। टू पॉइंट नाइन सेवन का क्या करना है आपको, स्क्वायर करना है, ठीक है। तो ये जो तुम्हारी फाइनल वैल्यू निकल करके आएगी दोस्तों, कितनी आएगी, <clears throat> जो तुम्हारा टू पॉइंट नाइन सेवन ही आएगा तुम्हारा एट पॉइंट एट एम एम करके, ठीक है। कितना आएगा, एट पॉइंट एट एम एम करके। तो ये तुम्हारा हो जाएगा टी का वैल्यू। अब तुम लगभग में मान लो अपने हिसाब से, ठीक है, क्योंकि ये तो डिज़ाइन हम लोग कर रहे हैं, तो ये एट पॉइंट एट अगर दे रखा है तो तुम नाइन मान सकते हो, ठीक है, नाइन एम मान लो इसको, जो प्लेट की थिकनेस है, ठीक हो, या टेन भी कर सकते हो, बट नाइन कर लो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये तुम्हारा कितना हो जाएगा, नाइन एम हो जाएगा, ठीक है। इतना तो सबको समझ में आ गया, कोई किसी को दिक्कत यहाँ तक, ठीक है। और अगर आपके मन में ये आ रहा है कि सर एट एम नहीं कर सकते, हम कहेंगे बिल्कुल कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके मन में एट एम एम का आ रहा है तो एट एम एम का भी आप थिकनेस ले सकते हो, ये ध्यान रखो, क्योंकि दोस्तों ये है डिज़ाइन, ये है डिज़ाइन, यहाँ पे सारी चीज़ें सही होती हैं, बस आपको एक दायरे में रह के रह करके जो है चीज़ों को लेके चलना है, ठीक है। चलिए, तो आप एट एम एम भी मान सकते हो, जिनके मन में डाउट आ रहा है कि एट नहीं ले सकते, एट ले लो, जिनके मन में ये आ रहा है नाइन ले सकते हैं, हम कहेंगे नाइन ले लो आप, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में चेक चीज़ें हम लोग चेक करेंगे ही, ठीक है। तो ये आपका हो गया जो मेन प्लेट है उसका थिकनेस। आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं मेन प्लेट का थिकनेस, ठीक है, थिकनेस ऑफ मेन प्लेट। तो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आप आपका कवर प्लेट का थिकनेस कितना हो जाएगा, क्योंकि उसने ये भी तो पूछा था, तो कवर प्लेट का थिकनेस, कवर प्लेट का थिकनेस या थिकनेस ऑफ कवर प्लेट, जो आप लिखना चाहें लिख लीजिए, ठीक है। तो ये कवर प्लेट का थिकनेस हो जाएगा। तो ये कितना होता है, five by eight into thickness of main plate, तो वो एट दी है, तो ये तुम्हारा कितना आ जाएगा, पाँच एम एम। ये तुम्हारा कवर प्लेट का थिकनेस आ गया, ठीक है। यहाँ तक किसी कोई प्रॉब्लम? तो तुम्हारा कवर प्लेट जो था वो पाँच एम निकल आया आपका। चलिए, हालांकि थिकनेस काफ़ी कम हो गई है आप लोगों की, ठीक है। अगर आप लोग सपोज करके नाइन मान लेते तो ये थोड़ा सा और बड़ा आ जाता आपका, है ना, लेकिन फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ तक सबको सब चीज़ें समझ में आ रही हैं। हमने मेन प्लेट की थिकनेस निकाल दी, हमने कवर प्लेट की थिकनेस निकाल दी। अब उसने बोला था कि आपको जो है रिवेट लाइंस की जो बीच की डिस्टेंस है, यानी गेज डिस्टेंस, लेकिन उसको हम पिच लेके चलते हैं, तो वो आपको क्या करनी है, फाइंड आउट करनी है, ठीक है। क्या करनी है दोस्त, फाइंड आउट करनी है। तो अब आपको सिंपली करना क्या है, वही कॉन्सेप्ट लगाना है पिच के लिए और नंबर ऑफ रिवेट के लिए, जो हमारा मैक्सिमम स्ट्रेंथ वाला वो केस होता है ना, वो वाला, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे क्या लगाओगे, देखिए आप नंबर ऑफ रिवेट तो निकाल नहीं सकते क्योंकि क्वेश्चन में आप लोगों को जो है यहाँ पे लोड वगैरह कुछ दिया नहीं है, तो आप लोग पिच निकालेंगे, ठीक है। और पिच हमें निकालना भी है, तो पिच का लिए आप यहाँ पे क्या करोगे, सबसे पहले केस लिखोगे या कंडीशन लिखोगे, for maximum strength, for maximum strength, ठीक है। अब बहुत बड़ी चीज़ समझाने वाला हूँ यहाँ पे, ध्यान रखना। For maximum strength, maximum strength के केस में क्या होता है, यहाँ पे आपका जो प्लेट का टेंसाइल स्ट्रेंथ होता है राइट में, देखिए टेंसाइल यानी तनन सामर्थ्य, ठीक है, tensile strength of main plate for per pitch, ठीक है, ये तुम्हारा बराबर हो जाता है किसके, हालांकि ये इक्वल भी रहे तब भी प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है, हम बताए थे इस चीज़ को, अभी फिर से बता देंगे। और लेफ्ट में हमारा हो जाता है strength of rivets, strength of rivets for per pitch length, for per pitch length, ठीक है, ये तुमको बताए थे। तो अब पर पिच में आने वाले जितने सारे रिवेट्स हैं उनकी स्ट्रेंथ आपको बराबर करनी है किसके, प्लेट के टेंसाइल स्ट्रेंथ की। तो देखिए प्लेट की टेंसाइल स्ट्रेंथ तो पर पिच के लिए सबको पता है, पी माइनस का डी इंटू टी, ये आपका हो जाएगा चौड़ाई और ये थिकनेस, और एफ टी से और गुणा करा दोगे तो ये stress into area is equal to strength हो गया, ठीक है। और यहाँ क्या होगा, यहाँ आपको दोस्तों करना क्या है, जो पी एस है और जो आपका पी बी है इनका मिनिमम वैल्यू निकालना है, ठीक है, यानी minimum value of, minimum value, ठीक है, किसका, पी एस और पी बी का निकालना है। तो ये मैंने लेफ्ट में लिख दिया, हालांकि रफली ये समझा दिया है मैंने पहले ही, ठीक है। और ये फॉर्मूला आपका देखिए ऐसे भी लिखा जाता है, हालांकि ऐसा रहता है तो ज़्यादा बेस्ट रहता है, ठीक है। और रीज़न क्या है तो मैं बता भी चुका हूँ आपको कि जो आपकी टेंसाइल स्ट्रेंथ होगी प्लेट की, वो कम से कम रिवेट की स्ट्रेंथ की या तो बराबर हो जाए या इससे अधिक रहे, ठीक है। ये हमारा मेन जो पर्पज़ है वो हम लेके चलते हैं, ठीक है। बताए थे आपको, समझाए थे जब डिज़ाइन समझाया था। और ये इसलिए करते हैं क्योंकि जितना हमारा सहनशीलता का रिवेट है उसके बराबर हमारा प्लेट का रहे, ठीक है, प्लेट की सहनशीलता रहे, क्योंकि अगर मान लीजिए ये हमारा ट्वेंटी किलो न्यूटन का लोड सह रहा है तो कहीं ना कहीं प्लेट भी हमारी ट्वेंटी किलो न्यूटन का लोड ही सहे, क्योंकि अगर इससे कम सहेगी तो फेलियर प्लेट का हो जाएगा, मतलब पहले प्लेट हमारी फेल हो जाएगी, ठीक है। तो ये कितना भी अच्छा रहे फिर क्या मतलब है, या तो दोनों बराबर रहें या ये अधिक हो जाए, तो कम से कम रिवेट जितना झेल पा रहा है वो झेल तो पाएगा उतना, है ना। और अगर कमज़ोर प्लेट पड़ गई तो फिर ये तो फेल हो ही जाएगी। तो इसीलिए इसकी स्ट्रेंथ इसके बराबर लेके चलते हैं, इसलिए बराबर के लिए ये साइन होता है, और ये जो साइन यूज़ करते हैं वो ये बताता है कि या तो अधिक हो जाए, कम ना होनी चाहिए बस, ठीक है। चलिए तो ये तो छोड़ते हैं क्योंकि ये बातें हमारी पुरानी है, हम समझ चुके हैं। अब आपको करना क्या है, ये तो देखिए आपको पिच निकालना है तो आपके पास डी दिया है, ग्रॉस डाया आपने निकाल दिया यहाँ पे, देखिए उन्नीस दशमलव पाँच। आपके पास प्लेट की थिकनेस है, ये जो प्लेट की थिकनेस कौन सी होगी, मिनिमम वाली, तो आप चेक कर लेना। अब जो मेन प्लेट की थिकनेस है वो कितनी निकल के आई थी आपकी, आठ, ये जो थी एट एट एम एम निकल के आई थी। कवर प्लेट कितना है, पाँच पाँच का, पाँच पाँच का, ठीक है। तो अगर आप लोग जोड़ोगे तो ये पाँच और पाँच दस हो जाएगा, यानी ये फिर भी आठ से ज़्यादा हो रहा है, तो टी का वैल्यू जो हो जाएगा वो तुम्हारा एट एम हो जाएगा, ये ध्यान रखना, ठीक है, मैंने बता दिया। अब तुम टी का यहाँ रख दोगे वैल्यू और एफ टी तुम्हारे पास डेढ़ सौ दिया है, और यहाँ पर अब तुम्हें निकालना है लेफ्ट में पी एस और पी बी, ठीक है। जो मिनिमम होगा वही आपका क्या हो जाएगा, जो रिवेट्स है उनकी स्ट्रेंथ हो जाएगी पर पिच के लिए। तो पहले तो पर पिच मानो ना, तो पर पिच हमने यहाँ पे दो ही रिवेट लगा रखे हैं ना एक सीरीज़ में अभी तो, लेकिन ये प्लेट बहुत चौड़ी हो सकती है, ये हमें गारंटी नहीं है कि कितनी चौड़ी है, क्योंकि चौड़ाई दी ही नहीं है। तो हमारी ये रिवेट लाइन हमने खींची इस तरीके से, और ये रिवेट लाइन खींची, हालांकि ये बट जॉइंट है, तो हमारी जो मीटिंग लाइन होती है जहाँ पर हमारा जॉइंट ये बनता है ऐसे, उसके लेफ्ट में या राइट में ही हम रिवेट काउंट करते हैं। तो पर पिच में देखिए हमारे कितने रिवेट आ जाएंगे, ये पर पिच में हमारे रिवेट आ जाएंगे, देखिए आधा ये, आधा ये, आधा ये, आधा ये, आधा ये, आधा ये, यानी तीन रिवेट की स्ट्रेंथ हमें निकालनी है पर पिच के लिए। अब जो बंदे ये कह रहे थे कि सर यहाँ पर हमारे टीचर ने पढ़ाया है रिवेट वैल्यू बराबर होती है टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट के, हम कहेंगे अच्छी बात है। अब उन्होंने रिवेट वैल्यू जो है लिखवाया है, और आप सब ये जानते हैं, और उन टीचर से भी पूछना कि रिवेट वैल्यू सर एक रिवेट की स्ट्रेंथ होती है या बहुत सारों की, तो वो बोलेंगे भैया एक जो रिवेट होता है उसकी ही स्ट्रेंथ होती है, वो मैक्सिमम कितना लोड या कितना स्ट्रेस झेल पा रहा है। तो हम कहेंगे सर यहाँ तो तुम्हारा पिच में अब तीन रिवेट आ गया, तो क्या तुम केवल एक रिवेट के लिए ही निकालोगे? तो उनका जवाब होगा नहीं, हम तो तीनों के लिए निकालेंगे। तो सर जब आप तीन के लिए निकालोगे तो फिर वो आपकी रिवेट वैल्यू कैसे रहेगी, बताओ मुझे, रिवेट वैल्यू रहेगी आपकी? नहीं रहेगी, वो रिवेट वैल्यू नहीं रहेगी, वो आपकी हो जाएगी पर पिच में आने वाले रिवेट की स्ट्रेंथ। समझे इस चीज़ को? तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है इस चीज़ को, ठीक है। इसलिए मैंने जब फॉर्मूला बताया था तो यहाँ पर रिवेट वैल्यू ना लिखवा करके आपका लिखवाया था strength of rivets for per pitch, per pitch में आने वाले जितने सारे रिवेट्स होंगे उनकी स्ट्रेंथ, ठीक है। तो अभी तक जितने पिछले क्वेश्चन थे हमारे, जैसे कि आप ये देखोगे तो यहाँ पर केवल एक ही रिवेट आता था, ठीक है। तो कन्फ्यूजन हो सकता है आपको हो कि सर आप गुणा तो एक से ही करा रहे हो, फिर बोल रहे हो रिवेट वैल्यू नहीं है। अब यहाँ पर देखना हम तीन से गुणा कराएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लो जल्दी से, अब यहाँ पे लिखो स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट, स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट्स। तो अब आपको इसकी सीयर में निकालनी है, बियरिंग में निकालनी है, ठीक है। तो सीयर में निकालोगे तो क्या हो जाएगा, पी एस बराबर pi by four gross dia का स्क्वायर इंटू एफ एस, और इंटू होता है नंबर ऑफ रिवेट। हालाँकि अगर रिवेट वैल्यू होती तो फिर एक से ही गुणा कराते, लेकिन आप देखना तीन से कराएँगे हम, क्योंकि पर पिच में हमारे तीन आए हुए हैं, ठीक है। तो नंबर ऑफ रिवेट्स और इंटू फेलियोर का टाइप, ठीक है, यानी कौन सा फेलियोर हो रहा है। तो देखो ये तो हो जाएगा तुम्हारा सिंपल पाई बाई फोर, और डी कितना आया था, डी तुम्हारा यानी ग्रॉस डाया उन्नीस दशमलव पाँच दिया है, ठीक है। तो उन्नीस दशमलव पाँच का स्क्वायर हो जाएगा और गुणे में तुम्हारा जो एफ एस है वो कितना दिया था, सीयर था तो हमने इसमें हंड्रेड लिया था, ठीक है, सीयर के केस में। और नंबर ऑफ रिवेट्स, तो पर पिच में तीन रिवेट्स आए हैं, ध्यान रखना, ये जो पर पिच है इसमें तुम्हारे तीन रिवेट आए हैं और एफ एस का वैल्यू ये हंड्रेड रहा, ठीक है। तो नंबर ऑफ रिवेट तुम्हारे तीन आए थे, पहले तो किसका गुणा कराना, एफ एस का तो करा दिया हंड्रेड से, नंबर ऑफ रिवेट तीन आए हैं पर पिच में, फेलियर कौन सा है, बट जॉइंट है, दो कवर प्लेट हैं तो दो से गुणा कराएँगे, ठीक है। तो अब इसको तुम कैलकुलेट कर लो जल्दी से, ठीक है। और तुम भी कैलकुलेट किया करो, हो सकता है मेरे से अगर मिस्टेक हो जाए तो कम से कम तुम बता तो सको। उन्नीस दशमलव पाँच गुणे उन्नीस दशमलव पाँच, ठीक है, और इंटू आपको करना है हंड्रेड, फिर इंटू करना है six is equal to divided by four करोगे तो ये आ जाएगा तुम्हारा एक सौ उन्यासी, one seven nine point one eight nine kilo newton, ठीक है। ये तुम्हारी वैल्यू आ गई है किसकी, पी एस की। अब तुम्हें बीयरिंग में निकाल ली है तो बीयरिंग के लिए क्या करो, ये तुम्हारी बीयरिंग में हो जाएगी दूसरी, तो बीयरिंग के लिए क्या करोगे, पी बी बराबर, दिख रहा है ना, बहुत अच्छे से दिख रहा है, पी बी बराबर एफ बी फिर इंटू डी इंटू टी, ठीक है, strength is equal to stress into में एरिया। लेकिन ये एक सिंगल रिवेट का है, हमें तो ये देखना है पर पिच में कितने आ रहे हैं, तो हम नंबर ऑफ रिवेट से गुणा भी करा देंगे, ठीक है, नंबर ऑफ रिवेट। तो देखो एफ बी का वैल्यू तुमने कितना लिया था, दो सौ ही लिया था या तीन सौ, तीन सौ लिया था, है ना, क्योंकि हमने माना था पावर ड्रिवन सॉफ्ट रिवेट, तो एफ बी देखो तीन सौ है, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ तुम्हारा हो जाएगा तीन सौ गुणे, अब ये जो डाया है ये ग्रॉस डाया है, तो ग्रॉस डाया कितना दिया है देखो उन्नीस दशमलव पाँच, उन्नीस दशमलव पाँच, और ये थिकनेस आपकी है तो आपकी एट एम एम आई थी, देखो एट एम एम आई थी, अभी निकाल के दिखाए थे। कवर प्लेट को जोड़ लो और चेक करो कि वो आपका मेन प्लेट से कम है या ज़्यादा। अगर मेन प्लेट से कम आ रहा है तो आपको उन्हीं का योग ले लेना है, ठीक है, टी के रूप में। दोस्तों लाइट जा चुकी है, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा प्लीज़, ठीक है, इसको कंटिन्यू करेंगे आगे, ठीक है, थोड़ा सा वेट करिए बस। और फॉर्मूले में हम वैल्यू रख रहे थे, ठीक है, आप याद कर लेना, तो फिर आगे इसको कंटिन्यू करते हैं हम लोग, ठीक है, सॉरी फॉर दैट। चलिए दोस्तों कंटिन्यू करते हैं, और बहुत टाइम हो गया, उसके बाद जो है यहाँ पे लाइट आई हुई है दोस्तों, फिर उसके बाद वीडियो आगे कंटिन्यू कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो जस्ट मैंने अभी देखा है कि जो हम लोग पीछे एंड किए हुए थे वो हम लोग देखिए यहाँ पे एंड कर दिए थे, हम लोग बीयरिंग निकाल रहे थे, ठीक है, बीयरिंग में जो स्ट्रेंथ होती है वो निकाल रहे थे।
तो यहाँ नंबर ऑफ रिवेट्स तक हमारा हो चुका था, ठीक है, यानी हमारा पीबी का वैल्यू तीन सौ था, डी इंटू टी हम रख दिए थे उन्नीस दशमलव पाँच, थिकनेस आठ एम एम थी, और नंबर ऑफ रिवेट कितने थे, तो पर पिच में हमारे नंबर ऑफ रिवेट थे आधा ये, आधा ये, आधा आधा, यानी एक दो तीन रिवेट थे हमारे, ठीक है। तो आपको मल्टीप्लाई में तीन कर देना है, ठीक है, और इसको कैलकुलेट कर लेना है। तो जब आप इसको कैलकुलेट करोगे कैलकुलेटर में तो ये तुम्हारा कितना आएगा तीन सौ, फिर गुणे में उन्नीस दशमलव पाँच और गुणे में तुम्हारा हो जाएगा चौबीस, ठीक है। तो ये तुम्हारा आ जाएगा एक सौ चालीस दशमलव चार, ठीक है, एक सौ चालीस दशमलव चार किलो न्यूटन, राइट। तो ये तुम्हारा पीबी का वैल्यू हो जाएगा। अब तुम्हें रिवेट की स्ट्रेंथ चाहिए थी, तो जो मिनिमम होगा वही तुम्हारा स्ट्रेंथ हो जाएगा, ठीक है। स्ट्रेंथ कौन सा हो जाएगा बताओ इनमें से, ये तुम्हारा ज़्यादा ये कम है, यानी बीरिंग वाला हो जाएगा, यानी एक सौ चालीस दशमलव चार किलो न्यूटन, ठीक है। ये तुम्हारा रिवेट का स्ट्रेंथ हो जाएगा जो पर पिच में आ रहे हैं हमारे, ठीक है। समझ गए इस चीज़ को। और हमने तीन से मल्टीप्लाई किया, यहाँ ध्यान रखिए, इसीलिए आपको ये अब डाउट जो है क्लियर हो गया होगा कि हम यहाँ पे रिवेट वैल्यू नहीं रखते, यहाँ पे रखते हैं पर पिच में आने वाले सारे के सारे जो रिवेट्स हैं उनकी स्ट्रेंथ, ठीक है। तो हमने तीन रिवेट की स्ट्रेंथ रखी है, हालांकि रिवेट वैल्यू एक की होती है, ठीक है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो अब यहाँ इस साइड क्या रखेंगे हम, पीबी की वैल्यू राइट में रहेगा हमारा ये पूरा का पूरा, ठीक है। तो लेफ्ट में हमारा क्या हो जाएगा, रिवेट का स्ट्रेंथ पर पिच में, तो ये आ गया वन फोर्टी पॉइंट फोर, और किलो न्यूटन है, न्यूटन के लिए एक हज़ार से गुणा करा दो, ठीक है। और इस साइड तुम्हारा है P minus D into T into F T, ठीक है। तो पिच कितना है तुम्हारे पास, पिच तो तुम्हें निकालना है, तो पी माइनस डी कितना है तुम्हारा ग्रॉस डाया, तो ग्रॉस डाया है उन्नीस दशमलव पाँच, और तुम्हारा प्लेट का थिकनेस कितना है आठ, एफ टी कितना है डेढ़ सौ दिया है वो तो, ठीक है। और ये तुम्हारा यहाँ पे लेफ्ट में लिखे रहो एक सौ चालीस दशमलव चार गुणे वन थाउजेंड, ठीक है। और ये सिंबल अगर ऐसा लगा दिया तो परेशान नहीं होना है, ना घबराना है बिल्कुल भी, जो घबरा रहे हैं, ठीक है, वही चीज़ है, आप ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। आपकी किसी भी कंडीशन में जो ये स्ट्रेंथ है ये इससे कम नहीं होनी चाहिए, इसके बराबर हो जाए या इससे अधिक हो जाए, ठीक है। तो बराबर भी लगा देते तब भी परेशान नहीं होना, हालांकि स्टैंडर्ड साइन यही है। अब कैलकुलेट कर लो तुम अपना पिच का वैल्यू, ठीक है। तो एक सौ चालीस दशमलव चार जीरो, ठीक है, एंड मल्टीप्लाई वन थाउजेंड कर दो। इसके बाद इज इक्वल टू करने के बाद डिवाइड कर दो आप ब्रैकेट में कितना, चार सौ से, ये कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, eight into one five zero bracket close करो और इसको डिवाइड कर दो, एक सौ सत्रह आ रहा है, ठीक है। और अब देखो ये तो पूरा तुम्हारा इसमें इससे भाग देने पर मेरा एक सौ सत्रह आ रहा है, लेकिन अब मुझे ये जोड़ना भी तो है उसमें, तो मैं प्लस कर दूंगा कितना, नाइनटीन पॉइंट फाइव, राइट। तो ये मेरा आ जाएगा एक सौ छत्तीस दशमलव पाँच के समथिंग, ठीक है। तो ये मेरी वैल्यू आ गई पिच की, यानी मेरी पिच की वैल्यू इसके बराबर हो सकती है, इससे अधिक भी हो सकती है, ठीक है। अब वो कितनी होगी तो, तो वो हमें चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे चेक लगाएंगे, चेक फॉर पिच, ठीक है, चेक फॉर पिच, हम यहाँ चेक लगाएंगे किसके लिए, पिच के लिए। तो अगर हम बात करें कि हमारी मिनिमम कितनी होती है।